ट्रिक्स की पाट्शाला बाई एनक हैद्विल नाव लर्ण जस्ट इन 30 सेकंड्स सब्सक्राइब, शेर और लाइक बड़े जल्दी सहल कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले मैं बात करूँगा डे कोड की आप सभी जानते हैं अपने पास देश कितने होते हैं मंडे, टूजडे, वेडनस्टे, थर्स्टे, फ्राइडे, सेटेडे और संडे सबसे पहला जो दिन होता है वीक का वो होता है आपके पास मंडे और मंडे को हम क्या लेगे चलते हैं फर्स्टे, टूजडे, सेकेंड, वेडनस्टे, थर्स्ट, फ्राइडे, फिफ्ट, सेटेडे, सिक्स, संडे, सेब्स, या इसको हम जीरो डे भी बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको जीरो डे तो इस तरीके से आप बड़े आसानी से day code याद कर लेंगे उसके बाद जो सबसे important code है वो month code है month code में January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December इसको किस तरीके से याद रखना है आप लोगों को first three and last three 033, 035, 033, 035 उसके बाद बीच वाले 614, 625 मतलब 614 and 625 इस तरीके से आप 12th month के code बड़े आसानी से याद कर सकते हैं अगर ये दो चीजें आप लोगों को याद हो गई हैं उसके बाद हम बात करेंगे century code की century code में बैसे तो generally जो आपको exam में question पूछे जाते हैं वो 2000 से लेके 2300 तक होते हैं 16, 17, 18, 19 20, 21, 22, 23 इन सबका एक mix code होता है 6420 even number में code है 6420 तो ये तीन code अगर आप लोग याद कर लेते हैं तो आप सारे question को बहुत easily solve कर सकते हैं अब मैं कुछ आपको basic introduction दे रहा हूँ आपका calendar के लिए first one is general year general year क्या होता है कोई भी year जो 4 से divisible नहीं होता उसको हम क्या बोलते हैं general year general year की condition होती है इसमें 365 days होते हैं और 365 days को अगर हम divide करें तो ये आपके 52 week और one odd day में convert हो जाता है जो एक word आ रहा है odd day उसके आपन आगे discuss करेंगे first आप लोग याद रखेंगे कि इसमें 52 week होते हैं और one odd days होते हैं second one is leap year leap year की condition क्या होती है इसमें 52 week होते हैं और two odd days होते हैं आपने याद रखा कि general year में one odd day होता है और leap year में आपके पास two odd days होते हैं अगर आप लोगों को इतना clear हो गया है तो अब हम आपने अपने trick पर ये simple सी condition है ये कुछ basic tricks आपको याद रखने हैं के बाद हम अपने questions को solve करेंगे तो ध्यान दीजिए मैं एक example के basis पर आपको question बता रहा हूँ for example मैंने एक डे लिया 15th August 1947 15th August 1947 को कौन सा दे था generally exam में आप से इस condition को पूछा जाता है आप से पूछा जाता है 15th August 1947 को कौन सा दे था उसके लिए आपको क्या करना है ध्यान से संगना सबसे पहले हम लेके चलते है date क्या लेके चलेंगा date तो date भी है कितनी है आपकी 15 फिर आता है आपका month code month code तो month code अकर मैं बात करूँ अगस्त के लिए तो अगस्त के लिए आपका month code कितना था 2 तो हमने यहाँ पर लिया 2 प्लस सेकेंड आते हम century code पर यहाँ पर क्या लिए आपको 19 तो 19th century के अगर बात करें तो अभी हमने लिखा था 16, 17, 18, 19 16, 17, 18, 19 और इसके लिए code था आपका 6420 तो यहाँ पर हमने लिखा century code ठीक है starting में आपको थोड़ा सा check करने में या solve करने में problem होगी लेकिन जैसी आपकी practice हो जाएगी तो आप बड़े आसानी से question को solve कर सकते हैं next दो important process है ध्यान से देखना first one is 47 मतलब आप क्या लिखेंगे सबसे पहले आप लिखेंगे year सबसे पहले क्या लिखेंगे आप year और इस year को आप four से divide करने के बाद क्या लिखते हैं quotient क्या लिखेंगे quotient तो यहाँ पर ध्यान से देखना सबसे पहले मैंने लिखा year 47 और इसको divide करने के बाद आपको quotient लिखना है तो मैं अगर इसको 4 से divide करता हूँ तो 4 ones are 4 4 ones are 4 remainder क्या आता है doesn't matter आपको cable क्या लिखना है quotient तो ये अगर 5 things आपने लिख दी 15, 2, 0, 47 and 11 इन सब का जो भी sum होगा आप उसको total कर लीजिए तो मैं इसको sum कर रहा हूँ ध्यान से लेखना अच्छा sum करने के अलावे अभी हमारे पास एक छोटी सी simple method है उसको ध्यान से लेखना उसको हम बोते है 7 cutter method क्या बोलेंगे हम उसको 7 cutter method लेकिन उससे पहले आप लोग इसको solve कर लीजिए तो ध्यान से लेखना करिए final process और जो remainder आता है उसको लिखेंगे क्या आता है remainder तो मैंने यहाँ पर 7 से इसको divide किया 7 बंजा 7 and 0 remainder क्या आगे आपके पास 5 तो जैसे आपके पास remainder 5 मिला तो 5 मतलब क्या हो जाएगा तो हम यहाँ पर day code पर आएंगे Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday तो Friday का code क्या मिल रहा है आपको 5 तो यहाँ पर day हो जाएगा आपका Friday क्या हो जाएगा Friday यहाँ पर आपकी थोड़ी सी calculation ज़्यादा हो जाती इसलिए हम use करते है 7 cutter method का 7 cutter method आपकी क्या कहती है द्यांग से देखना आप number लिखे हुए है उसको 7 से direct divide करते जाएए और जो remainder आ रहा है उसको लिखते जाएए 7, 2, 14 remainder 1 यह तो divide होगा नहीं 2 0 को divide करने की जरूद नहीं है इसको divide करेए 7, 3, 21, 7, 4, 28, 7, 5, 35, 7, 6, 42 मतलब remainder कितना आ आगया है यहाँ पर 5 इसको करिए 7 बंज़ा 7, remainder आ गया 4 तो अब हमारे पास और आसान होगया इसको solve करना आप यहाँ पर जो 7 का pair होता है उसको direct हटा सकते हैं इसको भी हमने हटा दिया अब आपके पास क्या आ गया 5 तो यहाँ पर अगर आपका 5 आ गया इसका मतलब यहाँ पर क्या होगा आपका day आपका day हो जाएगा Friday किसी भी question को पहली बार करने में यहाँ पर आपको पूरा procedure एपलाई करना पड़ेगा उसके बाद आप इस question को बड़े आसानी से easily solve कर सकते हैं मैं आप लोगों को एक और example बताऊँगा जो अपन इससे थोड़ा सा speed में solve करेंगे तो उसके लिए आप लोग ध्यान दीजेगा यहाँ पर हमने सारी methods लिखी हुई है सारी tricks हमारे पास है next question मैं आप लोगों को इसी में बता रहा हूँ कि 26 January 1950 क्या हुआ था भी है 26 January 1950 को तो constitution apply हुआ था हमारा question आपका इसी तरीके से पूचा जाता है कि आपका किस डे को constitution apply हुआ था तो would day है आपके पास 26 January 1950 26 January 1950 अगर आपको इस दिन डे पूचा जाता है तो आप किस तरीके से इसको solve करेंगे तो उसके लिए सबसे पहले अब मैं direct solve करना हूँ ज्यान दीजेगा 26 प्लस January का पोल्ड क्या होता है 0 प्लस 19th century 16, 17, 18, 19 means 0 50 and divisible by 4 and हम क्या लिखते हैं यहाँ पर quotient तो 4 से आप इसको divide करेंगे और quotient लिखना है आपको 4, 1 is a 4, carry 1 4, 2 is a 8 तो यह आगया आपको total करने की जरूद नहीं है मैंने आप लोगों को बताया कि 7C method से 7 cutter method से आप इसको direct solve कर सकते हैं तो 7 से इसको divide करें 7, 3 is a 21 कितना आगया 5, 0, 0 यहाँ पर इसको solve करेंगे 50 को divide करें 7, 7 is a 49 that means 1 7, 1 is a 7, 5 तो total आगया 5, 5, 10, 1, 11 और इसको बड़ा असान होता है 7 से divide करना और last में हम क्या लेगी चलते है remainder तो भी यह 7 से इसको divide किया तो 7 वंजा 7 और remainder आगया 4 remainder कितना आगया आपके पास 4 remainder 4 आए इसका मतलब यहाँ पर क्या जाएगा Thursday क्या मिल जाएगा आपको Thursday तो आप इस तरीके से किसी भी प्रेशन को हल कर सकते है आप इसके एक्जामपन को ऐसे देख सकते है कि for example मेरा birthday जो है अगर मेरा birthday आपका 5th of July 1990 को आता है यह तो सब को पता होता है कि मेरा birthday काव है 5th July 1990 लेकिन यह किसी को नहीं पता होता है मेरा birthday किस डे को हुआ था सबसे important क्या होता है इसलिए एक्जाम में आपसे question डे का पूंचा जाता है तो डे के लिए आपको मैंने procedure बता लिया कि 5th July 5th July 1990 को आपको डे फाइंड करना है तो आप लोग next वीडियो में मुझे बताएंगे कि 5th July 1990 को कौन सा डे था और इस तरीके से सारी डेट्स को आप लोग याद रखें और उसके डेट को आप इस तरीके से बड़े आसानी से याद कर सकते हैं ठीक है तो आप लोगों को इस तरीके की जो वीडियो है वो देखने के लिए आप लोग चैनल को लाइक करें सब्क्राइब करें और शेयर करें धन्यवाद